हाई फ्रेंट्स वेलकम जो मैं चैनल शिखा अगरवाल आज मैं जो आपके सामने प्रोडेक्ट का रिव्यू करने जा रही हूं वो मुझे रिसीव हुआ है वाउ स्किन साइन्स की तरफ से उनके प्रोडेक्ट्स अपने नाम की तरह ही जस्ट वाउ होते हैं तो फ्रेंट्स बिना देरी के हुए चलिए मैं आपको प्रोडेक्ट्स दिखाती हूं तो फ्रेंट्स मुझे रिसीव हुए हैं दो दो पर्फ्यूम यस वाउ के दो पर्फ्यूम है दोनों ही बहुत ही कमाल के हैं अब मैं इनकी अनपैकिंग का आपके सामने करती हूं कैसी है मैंने भी तक इनको खोल के नहीं देखा है बस इसकी लैमिनेशन रिमूव की है ताकि वीडियो ज्यादा लंबी नहीं हो और चलिए मैं इनको अभी एक एक करके आपको इनको ओपन करके दिखाती हूं कैसी इसकी बॉटल है कैसी फ्रेग्रेंस है सब कुछ आपको इस वीडियो में मिलने साइंस का दून दियोदा क्रिस्प एंड गुडी ओल डे फ्रेग्रेंस बहुत ही अच्छा पर्फ्यूम है फ्रेंड्स चलिए इसको उपन करते हैं कुछ इस तरह से उपन होता है यह दिखिए ऐसे वाव मिलन जब भी इसके प्रोड़्स यूज करते हूं ना वाव के मेरे से अपने आपी वाव निकलता है यह देखिए कितनी प्यारी बॉटल इसके अंदर कुछ इस तरह से पैक ही भी है मत्तब ट्रैवल फ्रेंडली भी अगर आप इसको कहीं पर लेके जाएंगे तो बिल्कुल सेफ रहेगी यह देखिए यह अंदर यह फोम लगा हुआ इस तर अपन करके इसकी खुलते ही इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो चारो तरफ घूमने लगते है मैं इतनी फाइन इसकी फ्रेग्रेंस है और 30 ml की यह बॉटल है मैं इसका भी आपको करके देखती हूँ जस्ट वाव अगें बहुत ही प्यारी है बिल्कुल करते ही एकदम वन स्प्रेग के बाद ही आपको ऐसा मैसस होने लगेगा अमेजिंग फ्रेग्रेंस है इसकी और जहां तर मुझे आइडियास है पर्फ्यूम का उसकी जो फ्रेग्रेंस लग रहे है कि अगर मैं सुभा के अगर मैं इसको यूज करूगी तो 5-6 पीम तक कहीं नहीं जाने वाली बहुत ही प्यारा पर्फ्यूम है यह देखी इसकी कुछ पैकिंग इस तरह से आई है मेरे पास इनका जो पर्चेस लेंक के और प्राइज है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाल दिया आप महां जाके चेट कर सकते हैं और दूसरे वाला जो पर्फ्यूम है इसका नाम है डाजलिंग ड्यू डाजलिंग ड्यू फ्रेस्ट एंड जेस्टी और डे फ्रेग्रेंस ओर यह भी 30 एमल की बॉटल है इसके नशली इसको ऑपन करते हैं मैं स्यूर सेम पैकिंग होगी यस यह देखिए हैं सेम पैकिंग है इसको इस तरह से ऐपन करते हैं नाम यह इसकी स्मैल कर लिते हैं एक बार यह इधर वाले पर करूंगी उसकी तो अभी तक मेरे को आ रहा ह यह भी बहुत अच्छा है महला बिल्कुल एक दूसरे से दोनों different है आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि अगर एक ले लिए तो दूसरे लेने की क्या ज़र होता है महला बिल्कुल इना दोनों एक दूसरे के opposite है अगर वो थोड़ा सा महला हाड है तो यह थोड़ा सा light है इसकी अगर जो light perfume यूज करते हैं वो यह वाला यूज कर सकते हैं बहुत ही अच्छा है यह वाला भी क्योंकि उस पर already लिखा हुआ था crisp and woody तो वो थोड़ा सा obviously थोड़ा सा strong है यह थोड़ा सा light है तो friends इन दोनों प्रोड़क्स की link आपको description box में मिल जाएंगे आप वाउ की website पर जाक इसे मिल जाएंगे तो प्लीज चेक कीजिए और जल्दी से purchase कर लिजे बहुत ही amazing perfumes है इस range में चलिए मैं आपको इसका प्राइस भी बता देती हूं इसका जो प्राइस है दोनों का ही 499 रुपीज है और अगर आप वाउ की website पर जाते तो कुछ ना कुछ आपको discount जरू मि कर लिजे वैसे description box में इनका link दिया हुआ है दोनों ही perfume बहुत ही amazing है अगर आपको यह वाली fragrance suit करती है तो आप इसको purchase कर सकते है चले friends अगर आपको यह वीडियो मेरी पसंद आते तो प्रीज इसको like कर दीजे share कीजे और मेरे चैनल को जल्दी से subscribe कर लिजे thank you so much have a nice day